भारत रत्न स्वर कोकिला Lata Mangeshkar अब हमारे बीच में नहीं रही। उन्हें मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती कराया था, जहां उन्होंने आखिरी सांस ली। Lata Mangeshkar बानवे साल की थी और उन्हें उम्र से संबंधी अन्य समस्याएं भी थी। इसी बीच देश भर में उनके जल्द स्वस्थ होने के लिए प्रार्थना और दुआएं की जा रही थी। Lata Mangeshkar का इलाज कर रहे डॉक्टर प्रतीत समदानी ने एएनआई को बताया कि लता जी की तबीयत फिर से बिगड़ गई थी। उन्हें वेंटिलेटर पर शिफ्ट कराया गया था। डॉक्टर्स की एक टीम उनकी निगरानी भी कर रही थी। पिछले दिनों जानकारी मिली थी कि गायिका Lata Mangeshkar को वेंटिलेटर से हटा दिया गया था। बताया जा रहा था कि लोगों की दुआएं काम आई। उनकी कोरोना रिपोर्ट भी नेगेटिव आ गई थी। हाल की ताज़ा जानकारी के मुताबिक Lata Mangeshkar अभी आईसीयू में थी और अभी अभी जानकारी मिली है कि Lata Mangeshkar इस दुनिया को अलविदा कहकर चली गई। डॉक्टर की टीम लगातार उनके स्वास्थ्य पर नज़रें भी रखी हुई थी। इससे पहले दिग्गज गायिका को नवंबर 2019 में सांस में तकलीफ होने के बाद अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। अपने सात दशक के लंबे करियर में Lata Mangeshkar ने कई भारतीय भाषाओं में तीस हजार से अधिक गाने गाए हैं। Lata Mangeshkar को सर्वोच्च भारतीय नागरिक सम्मान भारत रत्न, पद्म विभूषण, दादा साहब फाल्के अवार्ड समेत दर्जन पुरस्कार से नवाजा जा चुका है।